जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। एक तरफ जहां हम लोग युवा के तौर पर इस चीज़ की कोशिश में लगे हुए हैं कि ये जात पात, छुआछूत, ऊंच नीच का जो अंतर बनाया गया है इसको ख़त्म किया जा सके, जिससे कि सभी को एक इक्वालिटी वाली नज़रों से देखा जा सके, किसी को ये महसूस ना हो कि भाई वो छोटा है या कोई बड़ा है। अमीरी गरीबी के बारे में भी हम लोग बात करते हैं कि यार कभी भी हमको किसी को कोई चश्मा लगा कर नहीं देखना चाहिए कि कोई अमीर है, कोई गरीब है, कोई ऊंचा है, कोई नीचा है। और ख़ास तौर पर जात के नाम पर तो ये सब चीज़ें बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। लेकिन हमारे समाज में ऐसे इन्फ्लुएंसर्स भी मौजूद हैं जिनके कि दिमाग में कहीं ना कहीं ये चीज़ें शायद बैठी रहती हैं, इसीलिए जाने अनजाने में उनके मुंह से इस प्रकार की बातें निकल जाती हैं। अभी कुछ दिनों पहले हमने देखा है कि इस प्रकार से yuvraj singh को सोनीपत police ने भी गिरफ्तार किया। हालांकि उनको अंतरिम जमानत तुरंत मिल गई, लेकिन उनको भी युजवेंद्र चहल के ऊपर इसी प्रकार जाति सूचक टिप्पणी करने के मामले में गिरफ्तार किया गया था और बाद में उनकी अब, अब जो भी जांच प्रक्रिया है वो सब चलेगी, जमानत उनको तुरंत मिल गई थी। ये भी मामला 2019 का था, उनकी गिरफ्तारी अब हुई थी। और ऐसे ही एक फेमस टीवी सीरियल है, उसकी एक एक्ट्रेस है, वो भी इसी मामले में फंस गई थी। एक व्लॉग बनाते बनाते उनने भी इसी प्रकार की जाति सूचक टिप्पणी कर दी थी। और इस प्रकार की जाति सूचक टिप्पणियां बार बार होने का मतलब यह है कि कहीं ना कहीं लोगों के मन में आज भी वो वाली चीज़, आज भी वो वाली भावना कहीं ना कहीं रखी हुई है। देखिए, इस प्रकार की भावनाओं से ही हमको ऊपर आना है, तभी हम समाज के तौर पर आगे बढ़ पाएंगे, वरना इन्हीं चीज़ों में उलझे रह जाएंगे जो कि कहीं से कहीं तक भी प्रोडक्टिव नहीं होती है। मतलब आपको आगे बढ़ने में तो हेल्प कर नहीं रही ना ये चीज़ें। अब ऐसे ही मामले में एक्ट्रेस yuvika chaudhary फंस गई हैं, उनको भी गिरफ्तार करके पूछताछ करके जमानत हालांकि दे दी गई है। दलित समाज के खिलाफ अपमानजनक टिप्पणी करने के मामले में बॉलीवुड अभिनेत्री और बिग बॉस के प्रतिभागी रह चुकी yuvika chaudhary को police ने सोमवार मतलब 18 अक्टूबर को गिरफ्तार किया, जहां उनसे पूछताछ के बाद police ने उनको जमानत दे दी। haryana के हंसी थाना में डीएसपी ऑफिस में yuvika से 3 घंटे तक पूछताछ करी गई। yuvika पर आरोप है कि उन्होंने अनुसूचित जाति पर अपमानजनक टिप्पणी की है। yuvika ने यह टिप्पणी इस साल 25 मई को अपने ब्लॉग पर एक वीडियो में करी थी, जिसके बाद बवाल हो गया था। उनके बयान का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था। अनुसूचित जाति के लोगों ने yuvika chaudhary के खिलाफ हंसी थाना के पास प्रदर्शन किया था। इसके बाद police ने वायरल वीडियो के आधार पर बॉलीवुड अभिनेत्री के खिलाफ मामला दर्ज किया था। yuvika chaudhary के खिलाफ दलितों के लिए आ, काम करने वाले रजत कलसन ने शिकायत दर्ज कराई थी। इसके बाद yuvika chaudhary haryana punjab हाईकोर्ट में याचिका दायर कर इस केस को रद्द करने की मांग कर रही थी, जिसे कोर्ट ने खारिज कर दिया था। इसके बाद yuvika ने अग्रिम जमानत की अर्जी लगाई थी। कोर्ट ने इस याचिका को भी खारिज कर दिया था। हालांकि बाद में कोर्ट ने अग्रिम जमानत देने देते हुए जांच में सहयोग करने का आदेश दिया था। गौरतलब है कि अभिनेत्री के खिलाफ अनुसूचित जाति व जनजाति अत्याचार अधिनियम के तहत मामला दर्ज कराया गया था। yuvika chaudhary इससे पहले punjab haryana हाईकोर्ट के आदेश के बाद अपने अपने पति प्रिंस नरूला के साथ जांच में सहयोग के लिए हांसी police जांच के लिए पहुंची थी। गौरतलब है कि कलसन क्रिकेटर yuvraj singh और तारक मेहता उल्टा चश्मा उन्मत्तता के खिलाफ भी शिकायत दर्ज कर चुके हैं और इस मामले में उन्होंने काफ़ी संघर्ष भी किया था। इन, इन सभी मुद्दों को उठाने में काफ़ी लंबी प्रक्रिया रही थी। और देखिए, वैसे भी इतने इन्फ्लुएंशियल लोगों को इस तरह से गिरफ्तार करवाना कोई आसान बात नहीं होती, क्योंकि कई सारे दावपेच होते हैं कानून में भी, कई सारे बायपोल बाय लूप होते हैं, लूप होल्स होते हैं जिनमें कि आप घुमा फिरा कर चीज़ों को निकाल सकते हो। तो इस तरीके से अब ये गिरफ्तारी मतलब लोगों के मन में एक प्रकार का ये पैदा करेगी कि उनको इस प्रकार के शब्दों का उच्चारण करना ही नहीं चाहिए। भाई, आपने वीडियो बनाया, समझ में आता है, लेकिन एडिटिंग के समय तो आप इस चीज़ के ऊपर ध्यान दे सकते हो ना। एडिटिंग के समय भी इस चीज़ों की तरफ ध्यान नहीं दे रहे हो, इसका मतलब तो दाल में कुछ काला है। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।